Hello everyone, the question here is name three techniques of cache mapping and explain any one in detail. First हमें समझ लेते हैं Cache Mapping मीन्स क्या। प्रीवियस एपिसोड में हमने देखा था कैश मेमोरी होती है सीपीयू और मेन मेमोरी के बीच में। सीपीयू और कैश मेमोरी के बीच में डेटा ट्रांसफ़र होता है in the form of word and cache memory and main memory के बीच में डेटा ट्रांसफ़र होता है in the form of block या फिर पेजेस। और हमने ये भी देखा था यदि सीपीयू को कोई वर्ड सर्च करना है, ओके, तो सीपीयू क्या करता था, सबसे पहले उस वर्ड को सर्च करता है रजिस्टर के अंदर। अब यदि रजिस्टर में वो वर्ड नहीं मिलता है देन सीपीयू क्या करेगा, उसी वर्ड को सर्च करेगा कैश मेमोरी के अंदर। अब यदि कैश मेमोरी के अंदर वो वर्ड मिल जाता है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कैच हिट। और यदि वो वर्ड नहीं मिलता है कैश मेमोरी के अंदर, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कैच मिस। अब कैच मिस के केस में हम क्या करेंगे, उस वर्ड को सर्च करेंगे मेन मेमोरी से। लेकिन मेन मेमोरी से सर्च करने का तरीका है Cache Mapping. मीन्स क्या करेंगे, उस वर्ड को कॉपी करेंगे कैश मेमोरी के अंदर और कैश मेमोरी से सीपीयू उस वर्ड को सर्च करेगा। So cache mapping is a technique by which the contents of the main memory, okay, are brought into the cache memory. इसे हम लोग क्या बोलते हैं, Cache Mapping. Cache Mapping को और क्लियर हम कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास में प्रोसेसर है, ओके, जहाँ पे रजिस्टर्स है, देन कैश मेमोरी कनेक्टेड है प्रोसेसर से, देन मेन मेमोरी कनेक्टेड है, देन सेकेंडरी मेमोरी कनेक्टेड है। अब प्रोसेसर को सर्चिंग करना है। सबसे पहले प्रोसेसर क्या करेगा, सर्च करने के लिए रजिस्टर्स का यूज़ करेगा। अब रजिस्टर्स में डेटा कहाँ से आया है, यदि हम लोग देखें यहाँ पर मेन सोर्स जो है वो हमको सेकेंडरी मेमोरी दिखाई दे रहा है। अगर स्टोरेज की बात करें तो डेटा कहाँ पे परमानेंटली स्टोर हो रहा है, सेकेंडरी मेमोरी के अंदर। अब सेकेंडरी मेमोरी से डेटा कहाँ पे आ रहा है, मेन मेमोरी के अंदर, या फिर मेन मेमोरी से कहाँ जा रहा है, सेकेंडरी मेमोरी के अंदर। बट किस फॉर्म में डेटा ट्रांसफर हो रहा है, पेजेस की फॉर्म में। अब यदि हम देखें मेन मेमोरी से डेटा आ रहा है कैश मेमोरी में, या कैश से हम बोलेंगे तो मेन की तरफ जा रहा है, बट किस फॉर्म में जा रहा है, ब्लॉक की फॉर्म में। अब कैश मेमोरी से डेटा कहाँ पे आ रहा है, रजिस्टर्स में, लेकिन किस फॉर्म में, वर्ड्स की फॉर्म में। अब यदि प्रोसेसर को किसी वर्ड को सर्च करना है तो वो क्या करेगा, वर्ड को सर्च करेगा रजिस्टर्स के अंदर।
अगर रजिस्टर्स में वो डेटा नहीं मिलता है देन वो कहाँ पे जाएगा? कैश मेमोरी में। बट यदि कैश मेमोरी के अंदर भी वो डेटा नहीं मिलता है तो उस केस में क्या होगा? यहाँ पर होगी cache mapping, means main memory से डेटा ट्रांसफ़र होगा कैश मेमोरी के अंदर। इसे हम लोग क्या बोलते हैं? Cache mapping. अब यदि मान लीजिए कि वो डेटा मेन मेमोरी के अंदर भी नहीं है तो वो डेटा ट्रांसफ़र होगा सेकेंडरी मेमोरी से मेन मेमोरी के अंदर। इसे कहा जाता है वर्चुअल मेमोरी मैपिंग। लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान देने वाली है कि डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है मतलब डेटा की कॉपी ट्रांसफ़र हो रही है। अगर मान लीजिए एक्स वाई जेड नाम का डेटा मेन मेमोरी के अंदर है, ओके, और एक्स नाम का डेट एक्स जो है वो मेन मेमोरी से आया कैश मेमोरी के अंदर, तो इसका मतलब ये नहीं कि जो एक्स है वो मेन मेमोरी से हट जाएगा, एक्स मेन मेमोरी के अंदर ही रहेगा, लेकिन उसकी एक कॉपी आ जाएगी कैश मेमोरी के अंदर। अब मेन मेमोरी में जो पार्टीशन किए जाते हैं, ओके, तो मेन मेमोरी के पार्टीशंस कहलाते हैं ब्लॉक या फिर फ्रेम्स। ओके, ये बात हो रही मेन मेमोरी की। और जो कैश मेमोरी के पार्टीशंस होते हैं उसे कहा जाता है लाइंस। डेट मीन्स जब Cache Mapping होती होंगी, ओके, तो जो ब्लॉक है मेन मेमोरी का ये एक्चुअली कॉपी होता है लाइंस के अंदर कैश मेमोरी के। अगर मान लीजिए कोई ब्लॉक है, ब्लॉक ऐसा कैसा कॉपी हो जाएगा कैश मेमोरी के अंदर, डेट मीन्स पूरा की पूरा ब्लॉक ट्रांसफर हो रहा है लाइंस के अंदर ऑफ कैश मेमोरी। और ब्लॉक के अंदर क्या रखा हुआ है? डेटा। और ये डेटा कहाँ पे कॉपी हो रहा है? लाइंस के अंदर। और लाइंस क्या है? पार्टीशन है कैश मेमोरी की। और ब्लॉक क्या है? पार्टीशन है मेन मेमोरी के। So three cache mapping techniques are, number one direct mapping, number two fully associative mapping and number three K way set associative mapping. वैसे हमसे इस क्वेश्चन में एनी वन को एक्सप्लेन करने के लिए कहा गया है, ओके, बट हम क्या करेंगे इस एपिसोड में ऑल द थ्री टेक्निक्स को समझ लेते कि तीनों होती क्या है। हो सकता है कि किसी Exam में आपसे तीनों के बारे में पूछ लिया जाए, या फुली एसोसिएटिव के बारे में पूछ ले, या के वे के बारे में पूछ ले, या फिर डायरेक्ट मैपिंग के बारे में पूछ ले। तो हम इस एपिसोड में तीनों मैपिंग को कवर कर लेते हैं कि जो भी टेक्निक्स हमारे पास में है। अब हम देखेंगे डायरेक्ट मैपिंग के बारे में। तभी हमने Study किया था कि जो कैश मेमोरी होती है उसको नंबर ऑफ लाइंस के अंदर पार्टीशन किया जाता है, और जो मेन मेमोरी होती है उसको नंबर ऑफ ब्लॉक्स के अंदर पार्टीशन किया जाता है।
अब यदि हमारे पास में मेन मेमोरी के अंदर एक ब्लॉक है, ब्लॉक ज़ीरो, ओके, इस ब्लॉक ज़ीरो को हमको कॉपी करना है कैश मेमोरी के अंदर। तो इस ब्लॉक ज़ीरो को हमने कॉपी कर लिया लाइन ज़ीरो के अंदर। दैट मीन्स मेन मेमोरी का particular block, okay, cache memory के पर्टिकुलर ब्लॉक के अंदर ही कॉपी हो सकता है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि ये कैसे मालूम पड़ेगा कि मेन मेमोरी का ब्लॉक कौन से लाइन नंबर के अंदर कॉपी होना चाहिए, क्योंकि पर्टिकुलर लाइन हमको पता करना पड़ेगा कैश मेमोरी में किस में कॉपी करें। सो कैश लाइन नंबर को कुछ इस तरह से फाइंड आउट किया जाता है। Cache line number equals to main memory block address modulo number of lines in cache. अब मान लीजिए कि मेन मेमोरी के अंदर कोई ब्लॉक है एक्स, इस ब्लॉक एक्स को हमको स्टोर करना है कैश मेमोरी के अंदर। बट यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि किस लाइन नंबर के अंदर ब्लॉक को कॉपी करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूला का यूज़ करेंगे कैश लाइन नंबर पता करने के लिए। तो फॉर्मूला क्या है, main memory block address modulo number of lines in cache. तो मेन मेमोरी ब्लॉक एड्रेस यदि हम लोग देखें हमारे पास में क्या है, एक्स, देन यहाँ पर हम यूज़ करेंगे मॉड्यूलो, नंबर ऑफ लाइंस कितने हमारे पास में एन, तो यहाँ पर हमने क्या यूज़ किया एन, तो इससे हमें मिल जाएगा लाइन नंबर। ओके, तो कैश मेमोरी में जहाँ पर भी होगा एक्स मॉड एन नाम का लाइन नंबर, वहाँ पर ब्लॉक एक्स कॉपी हो जाएगा। अब मान लीजिए कैश मेमोरी के अंदर सारी लाइंस फुल है, मीन्स हर लाइन के अंदर कोई ना कोई ब्लॉक कॉपी होके बैठा है, ठीक। अब हमें क्या करना है कि ब्लॉक एक्स को कॉपी करना है कैश मेमोरी के अंदर, बट यहाँ पर यदि हम लोग देखें तो पूरी कैश मेमोरी ही फुल है। अब इस केस में हम क्या किसी रिप्लेसमेंट Algorithm का यूज़ करेंगे क्या? तो क्वेश्चन है नहीं, हमें किसी रिप्लेसमेंट को लगाने की ज़रूरत नहीं है। मीन्स हमें कोई भी Algorithm रिप्लेसमेंट का यहाँ पे यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। अब मान लीजिए जो ब्लॉक एक्स है इसको लाइन नंबर मिला है एक्स मॉड एन, और एक्स मॉड एन आता है यहाँ पे, तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, जो भी ब्लॉक पहले से कॉपी होगा, ओके, इस एक्स ब्लॉक एक एन नाम के लाइन पे वो ऑटोमेटिकली रिप्लेस हो जाएगा। ओके, पुराना डेटा हट जाएगा, नया ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो हमको किसी रिप्लेसमेंट Algorithm की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। अब हम देखेंगे फुली एसोसिएटिव मैपिंग। अभी हमने Study किया था डायरेक्ट मैपिंग के बारे में, और डायरेक्ट मैपिंग में हमने देखा था जब भी किसी ब्लॉक को कैश मेमोरी के अंदर स्टोर करना है तो हमको कैश लाइन नंबर पता करना पड़ता है। बट फुली एसोसिएटिव मैपिंग में ऐसा नहीं होता है, हमको कैश लाइन नंबर पता करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, कैश मेमोरी के अंदर जो भी लाइन ओके यहाँ पर फ्री होगी उस लाइन के अंदर ब्लॉक आके स्टोर हो जाएगा।
यही कारण है कि फुली एसोसिएटिव मैपिंग ज़्यादा फ्लेक्सिबल है as compare to direct mapping, because जो भी ब्लॉक फ्रीली अवेलेबल है उस ब्लॉक सॉरी जो भी लाइन फ्रीली अवेलेबल है उस लाइन के अंदर मेन मेमोरी का ब्लॉक आके कॉपी हो जा रहा है। अब मान लीजिए कि कैश मेमोरी के अंदर सारी लाइंस जो है वो है फ्री। अब हमको कॉपी करना है ब्लॉक एक्स को, तो सारी लाइंस फ्रीली अवेलेबल है, तो ब्लॉक एक्स क्या करेगा, किसी भी लाइन के अंदर जाके कॉपी हो जाएगा। अब यदि मान लीजिए अभी जैसे फ्री थे, अब फ्री नहीं है, अब क्या है, सभी लाइंस ऑक्यूपाइड है ब्लॉक से। अब हमको ब्लॉक एक्स को कॉपी करना है कैश मेमोरी के अंदर, तो इस केस में हम क्या करेंगे, किसी भी एक लाइन को रिप्लेस कर देंगे, ओके, और उस लाइन को रिप्लेस करने के बाद उसकी प्लेस पे आ जाएगा ब्लॉक एक्स पे जो भी डेटा है। मीन्स कैश मेमोरी के फुल होने के बाद भी हमको कैश लाइन नंबर पता करने की ज़रूरत नहीं है। तो क्या इस केस में रिप्लेसमेंट Algorithm की ज़रूरत है? यस, इस केस में रिप्लेसमेंट Algorithm की ज़रूरत है। वो इसलिए ज़रूरत है कि जो भी ब्लॉक ऑक्यूपाइड है इनमें से, सॉरी, जो भी लाइंस ऑक्यूपाइड है इनमें से कौन सी लाइन को फ्री करना है ये पता करने के लिए हमको रिप्लेसमेंट Algorithm का यूज़ करना पड़ेगा। अब रिप्लेसमेंट Algorithm हम Study कर चुके हैं प्रीवियस एपिसोड्स में, जैसे हमने F C F S replacement algorithm के बारे में पढ़ा था, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, हमने एल आर यू के बारे में पढ़ा है, लीस्ट रिसेंटली यूज्ड। अब हम देखेंगे के वे सेट एसोसिएटिव मैपिंग। इस केस में क्या किया जाता है कि जो कैश मेमोरी है, ओके, इसमें लाइंस के सेट बना लिए जाते हैं। जैसे हमने यहाँ पे एक सेट बना लिया लाइन जीरो और लाइन वन का, ओके, हमने अनादर सेट यहाँ पे बना लिया लाइन जो भी रिमेनिंग थी उनका, दो सेट हमने यहाँ पर बना लिए। अब ब्लॉक एक्स को हमको स्टोर करना है, कॉपी करना है कैश मेमोरी के अंदर। तो ब्लॉक एक्स क्या करेगा, किसी भी पर्टिकुलर सेट को यहाँ पे ऑक्यूपाई करेगा। जैसा कि मान लीजिए एक सेट हमारे पास में लाइन जीरो लाइन वन का है, या तो इसको ऑक्यूपाई करेगा, या फिर दूसरा सेट हमारा रिमेनिंग लाइंस का है, या फिर इसको ऑक्यूपाई करेगा। लेकिन यहाँ पर हमको सेट पता करने के लिए यूज़ करना पड़ता है एक वे को, एक फॉर्मूले को। यहाँ पर हम लाइन नंबर पता नहीं करते, बल्कि हम यहाँ पे क्या पता करते हैं, यहाँ पर हम पता करते हैं सेट ऑफ कैच। तो कैच सेट नंबर पता करने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है main memory block address modulo number of sets in cache. तो हमको स्टोर किसको करना है, एक्स को। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स देन मॉड्यूलो लगाना है, mod number of sets in cache. तो नंबर ऑफ सेट हमारे पास कितने हैं, वन टू, तो यहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे, टू। तो इससे हमको मिल जाएगा कैच सेट नंबर। अब मान लीजिए कि इस फॉर्मूले के थ्रू कैश मेमोरी में सेट वन मिला है ब्लॉक एक्स को। अब सेट वन में यदि मैं देखूँ तो नंबर ऑफ लाइंस का ग्रुप है यहाँ पे, तो इन नंबर ऑफ लाइंस में से जो भी लाइन फ्री होगी उसके अंदर एक्स जाके कॉपी हो जाएगा।
अब यदि मान लीजिए कि यहाँ पे कोई लाइन फ्री नहीं है, हमें यहाँ पे यूज़ करना पड़ेगा रिप्लेसमेंट Algorithm का, जिस तरह से हमने भी एसोसिएटिव मैपिंग के अंदर यूज़ किया था। So K way set associative mapping is the combination of direct mapping and fully associative mapping. इनका कॉम्बिनेशन होता है के वे सेट एसोसिएटिव मैपिंग। कैसे? डायरेक्ट मैपिंग की तरह हमने यहाँ पता किया केच सेट नंबर को, ठीक, और फुली एसोसिएटिव मैपिंग की तरह हमने यहाँ पे यूज़ किया है रिप्लेसमेंट Algorithm का, कि जो भी लाइन यहाँ पर फुल अगर सभी लाइंस तो किसको रिप्लेस करे उसके लिए। तो ये था हमारा टेक्निक्स ऑफ Cache Mapping. यदि आपकी तरफ से कोई भी डाउट या कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए, उस डाउट को क्वेश्चन को नेक्स्ट एपिसोड में सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। और नेक्स्ट एपिसोड में हम और भी कुछ न्यू क्वेश्चंस देखेंगे जो आपके Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। Thank you, thank you for watching.